असलाम वालेकुम गाइस वालेकम बैक टू आवर नीव वीडियो सो कैसे हम सब उमीड करता हूं सब ठीक होंगे आज की वीडियो हमारी क्वाल्टी पर नोल लगी है तो गाइस कुछ टाइम पहले मैंने अलाइन मुशन पर एक क्वाल्टी का टिटोर्यल बिना गया था अगर तो देखना चाहते हैं तो इसका लिंग मना नीचे दिस्क्रेट crack के बाद वीडियो को Reg audit में पर एक बची की वीडियो कर लिया इसके बाद वीडियो पर तेया देड़ना उक्नी को हो निए or को लिए करने के बाद आप आपने सबसे पहले अपनी वीडियो का सावड म्यूट कर लेना है उसके बाद गाई जो लास में इसकी एंडिक है आपने उसको डिनिट कर देना है गाईस अब हम इस पे कुछ एड़ करेंगे आप जाएंगे नीचे अफेक्ट पर उसके बाद आपने वीडियो एपक्स पर आ पर आप थोड़ सा आगे जाएंगे आपको कोमिक का option मिल जाएंगा आप पर जायेंगे उसके बाद आप थोड़ जा नीचे जाएंगे तो आपको भी एंड डब्यू में apply कर लेने तो इसके बाद गैस आपने इसको 60fps पे export कर लेने export करने के बाद आपने दुबारा back आ जाना है then आपने जो bmw sketch effect add किया होगा आपने उसको select कर लेने उसके बाद गैस आपने निचे replace effect पे click करने तो गैस इस effect के जगा हम neon effect को add कर लेंगे ये effect को भी आपको उसी comic option में मिल जाएगा आपने simply इसको add कर लेने add करने के बाद आपने इसको दुबारा 60fps पे export कर लेने export करने के बाद आपने दुबारा back आ जाना है उसके बाद जो आपने effects add किये थे उनको आपने delete कर देने इन दोनों effects को आपने delete कर लेने इसके बाद हम overlay एड़ करेंगे हमने जो पहले दो वीडियो एक्सपोर्ट की थी उनको हम overlay में एड़ कर लेंगे एड़ करने के लिए आप नीचे जाएंगे overlay में वहाँ पर आपने एड़ ओवरले पर क्लिक करने है दैन आपने जो फस्स वीडियो एक्सपोर्ट की थी आपने उसके आड़ कर लिए इसके बाद गैस आपने इसको अपनी वीडियो पर solchen है जो आपकी में वीडियो होगी उसके एग्जेक्ट उपर ही आपने इसको it करने आजएस करने के बद आपने overlay को select कर लेने उसके बाद हम जाएंगे नीचे सप्लाइस पर वहाँ पर आप थोड़ा सा आगे जाएंगे तो आपको बढ़न का option मिलेगा आपने उसको click कर लेने उसके बाद गाइस आप इसकी capacity को अपनी वीडियो के according increase या decrease कर सकते हैं मैंने इसकी capacity 45 कर लिया है इसके बाद आपने इसको okay कर लेने अब guys हम second overlay add करेंगे आपने उसी तरह जाने overlay में वहाँ पर आपने second video जो export की थी आपने उसको add कर लेने add करने के बाद आपने इसको भी अपनी main video के exact ऊपर adjust कर लेने adjust करने के बाद आपने second overlay को select कर लेने उसके बाद आपने नीचे सप्लाइस पर जाने वहाँ पर आप सबसे last में जाएंगे आपने dodge effect को select कर लेने then आपने इसकी capacity को अपने video के according increase or decrease कर लेने मैंने पिलाल इसकी capacity 50 कर लिया है तो guys इसके बाद आप देश सकते हैं आपकी video में HDR effect एड़ हो चुका है तो अब हम इसकी main video में कुछ changing करेंगे आपने अपनी main video के layer को select कर लेने उसके बाद guys आपने इसकी adjustment में जाने यहाँ पर अगर आपने main video के color adjust करने तो आप कर सकती है जो में इसकी adjustment कर रहा हूँ वो अपनी video recording कर रहा हूँ सबसे पहले मैं इसकी brightness को increase कर लेता हो इसकी brightness को मैंने add कर लिया इन आपकी बाद आपकी वीडियो में dark effect जाने तो आपकी में आपकोtes को decrease कर लेने उसके बाद अगर आपकी वीडे में light and effect जादे तो आपने exposure को decrease करदीन है मेने exposure को डिकृrend कर लिया इसके बाद गैस आपने अपनी वीडे की quality increase करने के लिए sharpen effect को increase कर लिया मैंने sharpen effect को 40 कर लिया उसके बाद गैस आपने HSL में जाने वहां पर आपने अपनी को चेंज़ें करनी है आफिस जिस reverse की adjustment करनी आप उस कलर चाल को सिर्ट करलेए मैंने यहाँ पर औरेंज कलर को स्रट कर लीए इसके बाद इसको मैंने ह। मैंने mm इक वहाँ इसके बाद आपने Guide Geoline सटूरेशन को मैंने प्लस 6 increase कर लिया कि इसके बाद गयास आपने जिसके आपने इसके बाद कर लिया है इसके बाद आप आपकी वीडियो बेटने को डिकरीज़ कर लिया मैंने इसको मैनिस फॉर कर लिया है इसके बार मैंने शेडो को भी मैनिस एड़ीज कर लिया है और लास्प विगनेट एफेक्ट मैंने अड़ कर लिया क्यूंकि अगर यही आप एड़ करते हैं तो आप यह वीडियो पहले से जादा अच्छी दिखती है तो घाई यहां क्प्लीट कर वे ताके नाइस कम्य टेटोरियल जल्दी आए बाकी गाइस अगर आप HD क्वालिटी का डिटोरियल अलाइब मशन पर चाते हैं तो उसका टॉटरियल मैंने अरड़ी अपलोड किया है जिसका लिंक में आपको नीची डिस्क्रिप्शन में दे दुगा आप वहा हुआ